आए दिन महिला सशक्तिकरण व महिला सुरक्षा को लेकर बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं। महिला सुरक्षा को लेकर कई कानून बनाए गए हैं और कुछ ऐसे हेल्पलाइन नंबर भी हैं जो महिलाओं पर हो रहे अत्याचारों व उन्हें सुरक्षा प्रदान करने का दावा करते हैं। पर अगर इन दावों में इतनी ही सच्चाई है तो महिलाओं पर बढ़ती ज्यादतियों और होने वाली छेड़खानियों का क्या कारण है? पिछले 48 घंटों में ही कई ऐसे मामले सामने आए हैं जो सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों और पुलिस द्वारा महिलाओं को सुरक्षा मुहैया कराने के नाम पर सवाल खड़े करते दिखाई दे रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक ताज़ा मामला एमपी नगर थाना क्षेत्र का है, जहां 28 वर्षीय महिला के सामने उसके social media friend Sumit Verma ने शादी का प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव ठुकराए जाने पर महिला के घर के सामने युवक द्वारा गाली गलौज की गई और महिला के घर के बाहर आने पर उससे छेड़खानी करने व शादी का दबाव बनाए जाने का प्रयास किया। ऐसे में एक मामला जिला प्रशासन अधिकारी को लेकर भी सामने आया है, जिसमें 28 वर्षीय महिला अधिकारी शिकायतों का निराकरण करने बिलखिरिया गांव पहुंची। वहां मौजूद शराब के नशे में धुत तीन बदमाशों ने महिला अधिकारी से छेड़खानी करने की कोशिश की और महिला अधिकारी का काफी दूर तक पीछा भी किया। कुछ ऐसे ही मामले निशांतपुरा, अयोध्या नगर, पिपलानी, गांधीनगर और कई जगहों से सामने आए हैं। लगातार बढ़ते हुए मामले महिला सुरक्षा को लेकर किए जा रहे दावों को झूठा साबित कर रहे हैं और पुलिस पर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं।